आप सभी को मेरी ओर से प्रणाम। प्रत्येक विद्यार्थी को अपने विद्यार्थी जीवन में सफल होने के लिए बुद्धि, बल, विवेक, पौरुष, मूर्धा शक्ति, स्मरण शक्ति को तीव्र करने के लिए बसंत पंचमी के दिन महामाया सरस्वती जगदम्बा जी का पूजन अवश्य करना चाहिए। माँ सरस्वती जो परिचायक है विद्या और बुद्धि की, वहीं पर ही माता सरस्वती वाक सिद्धि को भी देने वाली होती हैं। मंथरा की जिह्वा पर बैठी तो बात पलट दी, इसलिए कहते हैं वाक की सिद्धि, वाणी की सिद्धि महामाया सरस्वती से ही होकर निकलती है। इसलिए हमें विशेष दिन मिलता है बसंत पंचमी का। कैसे पूजन करना चाहिए बसंत पंचमी के दिन और क्या विशेष कर सकते हैं माता सरस्वती की प्रसन्नता के लिए, जानते हैं आज की इस वीडियो में। आप सभी जुड़े हैं सनातन धर्म Girishanand Shastri यूट्यूब चैनल से। जो कुछ कहूंगा शास्त्र प्रमाणों से कहूंगा। आइए आज कुछ अच्छा सीखने का प्रयास कर लेते। बसंत पंचमी में आपको प्रथम पूजन कैसे करना चाहिए और किन मंत्रों का विशेष जाप करना चाहिए, आज की इस वीडियो में मैं आपको बता रहा हूं, ध्यानपूर्वक समझिएगा। बसंत पंचमी का पूजन बहुत सरल विधि से कर सकते हैं आप। कैसे करें? यदि आपके देव मंदिर में माता सरस्वती की प्रतिमा हो, फोटो हो, तो आप फोटो में भी प्रतिमा में भी उनका पूजन कर सकते हैं। यदि फोटो है तो आप एक सुपारी में माता सरस्वती के पूजन को कर सकते हैं। सामने आप माता सरस्वती की फोटो को रख सकते हैं। प्रथम आपने क्या करना चाहिए, माथे पर पीला केसर युक्त तिलक लगा लेना चाहिए और अपने कंठ में भी केसर युक्त तिलक धारण करना चाहिए। हो सके तो हाथों में पीला जो मौली का धागा रक्षा सूत्र होता है उसे बांधना चाहिए। माता सरस्वती का पूजन प्रातः कालीन वेला में प्रारंभ करें। सूर्य उदय हो, सूर्य भगवान को अर्घ्य अवश्य अर्पण करें। उसके तदुपरांत पीले वस्त्र धारण हो सके, बहुत सुंदर है। माता सरस्वती के लिए एक सुंदर से मंडप की रचना हो सके तो कीजिएगा, ज्यादा ना हो सके तो एक चौकी में माता सरस्वती की आप प्रतिमा को भी रखकर उनका पूजन कर सकते हैं। यदि आपके पास सरस्वती यंत्र हो तो सरस्वती यंत्र के ऊपर आप माता सरस्वती की प्रतिमा को रख सकते हैं। यह भी बहुत एक सुंदर तरीका है। गणेश जी की प्रतिमा अवश्य होनी चाहिए और साथ ही साथ बसंत पंचमी में कामदेव और माता रति का भी स्मरण नामंत्र से कर लेना चाहिए और बड़ी प्रेम पूर्वक भगवान नारायण का नाम स्मरण करते हुए सर्वप्रथम पंच देवों को प्रणाम करें, तदुपरांत उसके श्री गणेश जी का पूजन प्रारंभ करना चाहिए। आचमन करें, आसन की शुद्धि कर लें और हो सके तो गणेश जी की पूजा अवश्य करें। यदि विधिवत पूर्वक ना हो सके तो संक्षिप्त विधि के साथ ही ओम गम गणपतये नमः इस तरह से पंचोपचार के माध्यम से भी आप भगवान श्री गणेश जी का पूजन कर लीजिए। गणेश जी को दक्षिणा द्रव्य नैवेद्य इत्यादि अर्पण करें। गणेश जी की आरती विशेषतः करें और गणेश पूजन करने के उपरांत आप हो सके तो कलश की स्थापना अवश्य करें। यदि कलश की स्थापना ना हो सके तो मात्र वरुण देवता को प्रणाम कर लेना चाहिए। संक्षिप्त मूल में है ओम वम वरुणाय नमः। इस तरह से कलश वरुण देवता को आप मनसा प्रणाम कर सकते हैं। तदुपरांत नवग्रहों को प्रणाम अवश्य कीजिएगा और नवग्रहों को प्रणाम करने के तदुपरांत आपने माता सरस्वती का पूजन प्रारंभ करना चाहिए। चौकी में यदि पीला वस्त्र बिछाया जा सके, क्योंकि माता सरस्वती की पूजा में पीत वस्त्रों का, पीत पुष्पों का, पीले चावलों का बहुत अतिशय प्रयोग बताया गया है हमारे शास्त्रों में। इसलिए पीले वस्त्रों से, पीले पुष्पों से, पीले अक्षतों से ही माता सरस्वती का पूजन आपको करना चाहिए। सर्वप्रथम माता सरस्वती को आपने प्रणाम करना चाहिए। ध्यान कीजिए माता सरस्वती का। शुक्लां ब्रह्म विचार सार परमां माध्यां जगद्व्यापिनीं वीणा पुस्तकधारिणीम् अभयदां जाढ्यान्धकारापहां हस्ते स्फाटिकमालिकां विदधतीं पद्मासने संसितां वंदे तां परमेश्वरीं भगवतीं बुद्धिं प्रदां शारदां। माता शारदा जी को प्रणाम कीजिए। ना हो सके इतना दीर्घ मंत्र तो आप कहिए ओम ऐं सरस्वत्यै नमः। इस मंत्र के बीजात्मक मंत्र के माध्यम से आप सर्वांग माता सरस्वती का पूजन कीजिए।
माता सरस्वती का पूजन प्रारंभ करने से पूर्व आप संकल्प लेवें, सुपारी, पीले अक्षत, पीले पुष्प अपने हाथ में लेवें, कुछ द्रव्य दक्षिणा लेवें, अपनी मनोकामना माता सरस्वती जी के निकट रखें, अपना कुल नाम गोत्र लेवें, दिन मुहूर्त इत्यादि का नाम अवश्य स्मरण करें। बसंत पंचमी का नाम स्मरण करते हुए कहें कि सर्वारिष्ट परिहार्थम वाक सिद्धि मेधा स्मरण शक्ति प्राप्त्यर्थम यथाशक्ति यथा भक्ति योगेन अम्बा पर अम्बा वीणा पुस्तक धारिणी महामाया ऐं सरस्वती निमित्तकम पूजनम एवं अमुका अमुक संख्यायाम जपम च करिष्ये। हरि ओम तत्सत कहते हुए आप संकल्प को माता सरस्वती को अर्पण करें। तदुपरांत आप अपना पूजन कर्म प्रारंभ करें।
उनको जल के द्वारा स्नान कराइए, पंचामृत का स्नान कराइए। हो सके तो जल में थोड़ा पानी पीला कर लीजिए हल्दी डालकर, इसके द्वारा आप माता सरस्वती को स्नान करवाइए। माता सरस्वती को स्नान कराने के उपरांत उन्हें पीले वस्त्र अर्पण कर दीजिए। यदि पीला वस्त्र ना हो तो माता सरस्वती को कोई पीला धागा हो वह अर्पण कर दीजिए। माता सरस्वती को दीपदान धूपदान अवश्य कीजिए। नैवेद्य में मीठे रूप में हो सके तो पीला हलवा माता जी को आप अवश्य भोग लगावे। उसके तदुपरांत आप माता सरस्वती के 108 बार पीले पुष्पों के माध्यम से पूजन करें। यदि आपके पास पीले पुष्प नहीं है तो आप जो चावल होते हैं, अक्षत होते हैं, उन्हें पीला कर लीजिए और एक एक अक्षत के माध्यम से आपको जो मैं बीज मंत्र दे रहा हूं इसके द्वारा माता सरस्वती की आपको पूजा करनी चाहिए। वह बीज मंत्र है श्रीम ह्रीम सरस्वत्यै स्वाहा। इस मंत्र के माध्यम से एक एक चावल का दाना आप माता सरस्वती को अर्पण कर सकते हैं। उसके उपरांत आप माता सरस्वती की आरती करें। आपकी जो पुस्तिका है, आप अपनी पुस्तिकाओं का भी पूजन अवश्य करें। ब्राह्मण अपने ग्रंथों का, विद्यार्थी अपनी पुस्तकों का अवश्य पूजन करें। सरस्वती नमस्तुभ्यम वरदेय कामरूपणी विश्वरूपी विशालाक्षी विद्याम देहिम च सरस्वतीम। इस तरह से अपनी पुस्तिकाओं का, अपने ग्रंथों का, अपने वाद्य यंत्रों का, जो आपके पास वाद्य यंत्र हैं, जो आप बजाते हैं, बाजा इत्यादि, उन पर भी आपने तिलक चंदन स्वास्तिक चिन्ह अवश्य अंकित करना चाहिए। अपने मुख्य द्वार पर श्री अंकित अवश्य करें।
प्रकार एवं हो सके तो।
इस प्रकार वाद्य यंत्रों का पूजन करने के तदुपरांत आप माता सरस्वती जी की आरती को अवश्य करें। माता सरस्वती जी की एक बार परिक्रमा अवश्य करनी चाहिए। इस प्रकार से आशा करता हूं कि बसंत पंचमी के विषय में जो कुछ भी मैंने भव्य दिव्य जानकारी आपको दी, आपको ये अच्छी लगी होंगी। आप जुड़ सकते हैं मेरे साथ INSTAGRAM पे। आप सभी को मैं अपनी ओर से वंदन करता हूं, प्रणाम करता हूं। ओम ऐं सरस्वत्यै नमः।